नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है, कल टेट का एग्ज़ाम था, शास्त्री टेट का, तो ये हमने उसे सॉल्व किया है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इस धातु लंगलकारः प्रथम पुरुषे एकवचनम। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी ऑप्शन। जो इस धातु है उसका क्या बनता है लंगलकार प्रथम पुरुष एक वचन में? ऐच्छत। फिर है क्वेश्चन नंबर पाँच, ये रसस्यो अंगिनो धर्मः कथ्यन्ते, तो किसे कहते हैं? इसका जो है सी ऑप्शन सही होगा, गुणः। फिर आगे है चुर धातु कर्म वाच्य रूपम, तो चुर धातु का जो कर्म वाच्य में रूप बनता है वो है बी ऑप्शन, चोर्यते। फिर है सिक्स क्वेश्चन नंबर, भैषज्य वे, वेद यह किसका नामांतर है? तो ये नाम किसका है? अथर्ववेद का, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है दा दा धातु हो णिजंत रूपम, तो दा धातु का णिजंत रूप क्या है? ए ऑप्शन दापयति। फिर है सेवेंथ क्वेश्चन नंबर, आत्मानम रथिनम विधि, यह उक्ति किस उपनिषद में उपलब्ध होती है? तो यह उक्ति किसकी है? कठोपनिषद की, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है फोर्थ क्वेश्चन नंबर, सर्वनाम स्थान संज्ञकः प्रत्ययः कति, तो सर्वनाम संज्ञक प्रत्यय कितने हैं? पांच, सु, औ, जस, अम, औट, ये पांच जो है वो सर्वनाम स्थान संज्ञक प्रत्यय है। फिर है एट क्वेश्चन नंबर, वेदांगानी कति, तो ये कितने हैं? षड, तो इसका जो है सी ऑप्शन सही होगा। आगे है रस सूत्रस्य प्रतिपादकः कः, कौन है? भरतः, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। फिर है चौदह क्वेश्चन नंबर, ईशोपनिषद में मंत्र है, तो ईशोपनिषद में कितने मंत्र है? अठारह है। आगे है दस क्वेश्चन नंबर, अयम आत्मा ब्रह्म, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो ये जो है वो उपनिषदी, उपनिषद का है, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है पंद्रह क्वेश्चन नंबर, कुपुत्र में समास है, तो कुपुत्र में कौन सा समास है? बी ऑप्शन सही होगा, कर्मधारय। आगे है ग्यारह क्वेश्चन नंबर, यजमान में प्रत्यय है, तो यजमान में कौन सा प्रत्यय है? शानच, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। फिर है सोलह क्वेश्चन नंबर, निम्न में से कौन सा पुल्लिंग है? तो इसमें से पुल्लिंग क्या है? शशि, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है शिव सूत्रों की संख्या है, तो शिव सूत्रों की संख्या कितनी है? चौदह, सी ऑप्शन सही होगा। फिर है सत्रह, द्विवचनांत पद से आगे ए होने पर ए की संज्ञा होती है, तो इसकी जो संज्ञा होती है वो है सी, प्रगृह्य संज्ञा। सूत्र है इसका ईदुदेद द्विवचनम प्रगृह्यम।
आगे है तेरह क्वेश्चन नंबर, पुनरमते का संधि विच्छेद है। तो पुनरमते का संधि विच्छेद क्या है? पुनर्जमा रमते। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है अठारह क्वेश्चन नंबर, काण्व शाखा का संबंध है। तो काण्व शाखा का संबंध किससे है? शुक्ल यजुर्वेद से। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। फिर है उन्नीस क्वेश्चन नंबर, एधि क्रियापद में धातु है। तो एधि में जो धातु है वो है बी ऑप्शन इसका सही होगा, अस धातु। तो एधि रूप जो है वो अस धातु लोट लकार के मध्यम पुरुष के एक वचन में बनता है, एधि। आगे है चौबीस क्वेश्चन नंबर, इसमें जया तिथि है। तो आप नभज रिपु करके जो है वो देख सकते हैं कि जया तिथि किसमें आती है। तो ये जो इसका सी ऑप्शन सही होगा, अष्टमी। आगे है बीस क्वेश्चन नंबर, यम यमी संवाद ऋग्वेद के किस मंडल का सूक्त है? तो ये ऋग्वेद के कौन से मंडल का है? दसवें मंडल का है, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। आगे है पच्चीस क्वेश्चन नंबर, संवत्सरों की संख्या है तो कितनी है? डी ऑप्शन सही होगा, साठ। फिर है इक्कीस क्वेश्चन नंबर, मुखम व्याकरणम स्मृतम कहाँ से उद्धृत है? तो ये कहाँ से है? पाणिनीय शिक्षा से, ए ऑप्शन सही होगा। फिर है छब्बीस क्वेश्चन नंबर, राशि का एक नवांश होता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन सही है। तो सूर्य की मूल त्रिकोण राशि है, तो इसका जो सही आंसर होगा बी ऑप्शन सिंह। अगला क्वेश्चन है सताईस, शनि की पूर्ण दृष्टि होती है, तो किसमें होती है? तीन दस, ए इसका ऑप्शन सही होगा। आगे है इनमें गंडांत नक्षत्र है, तो इसमें कौन सा है? ए ऑप्शन रेवती। अट्ठाईस क्वेश्चन नंबर है, न्याय मंजरी के रचयिता है, तो न्याय मंजरी किसकी है? जयंत भट्ट की। आगे है उनतीस क्वेश्चन नंबर, सांख्य दर्शन में मोक्ष के लिए परिभाषित शब्द है, तो कैवल्य है, सी इसका ऑप्शन सही होगा। आगे है रंगमंचस्य विघ्नानि अपाकर्तुम किम क्रियते, तो इसका जो सही आंसर है वो है ए मार्जनम। तीस क्वेश्चन नंबर है, मीमांसा सूत्रों के प्रथम भाष्यकार है, तो इसकी जो प्रथम भाष्यकार है वो है शबर स्वामी, बी ऑप्शन इसका सही होगा। कति विधः नायकः, तो नायक जो है वो चार प्रकार के होते हैं, धीरोदात्त, धीरोदत्त, धीर ललित और धीर प्रशांत। आगे है इकतीस क्वेश्चन नंबर, डैश कविनाम निक्षम वदंती, तो इसका सही ऑप्शन होगा सी गद्यम कविनाम निक्षम वदंती। आगे है छत्तीस, नंदिनी गाय ने कौन से दिन राजा दिलीप की परीक्षा ली? तो इन्होंने ली थी इक्कीसवें दिन, बी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है बत्तीस, हंसदूतम इत्यस्य रचनाकारः वर्तते, इसकी कौन है? रूप गोस्वामी, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। फिर है मृगयूथः अस्मिन् पदे कः समासः, तो इसमें कर्मधारयः, ए ऑप्शन सही होगा। आगे है तैतीस क्वेश्चन नंबर, संधे भेदो नास्ति, तो संधि जो है वो पांच प्रकार की होती है, मुख, प्रतिमुख, विमर्श, गर्भ और उपसंहार। तो इसमें जो है सम्मुख नहीं आती।
आगे है अठतीस क्वेश्चन नंबर। तो निर्गतासु न वा कस्य कालिदासस्य सूक्तिषु प्रीतिमधुरसान्द्रासु मंजरीष्विव जायते। तो ये जो उक्ति है वो किसने, किसके द्वारा कही गई है? सी ऑप्शन इसका सही होगा, बाणभट्ट के द्वारा। आगे है उनतालीस क्वेश्चन नंबर, कर्णभारम इत्यस्मिन् नाटके कति अंकाः सन्ति? तो इसमें कितने अंक है? ये एकांकी है, एक अंक है इसमें, तो सी ऑप्शन सही होगा। ये किसकी रचना है? भास की रचना है। आगे है शतक्रतुः इति विशेषणोपेतः अस्ति, तो ये किसका है? इंद्रः। बी ऑप्शन इसका सही होगा। चालीस क्वेश्चन नंबर है, अश्राव्यम खलु यद वस्तु तदिहम डैश मतम, तो इसका जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन होगा, स्वगतम। आगे है पैंतालीस क्वेश्चन नंबर, घन पाठे प्रथम पदस्य कतिवारम आवृत्तिः भवति? तो कतिवारम? त्रिवारम, ए ऑप्शन सही होगा। इकतालीस क्वेश्चन नंबर, पाणिनीय शिक्षायाम यमाः कथिताः कितने हैं? चत्वारः, चार है, तो ये ऑप्शन सही होगा। निम्न में से कौन सा ग्रह नपुंसक कहलाता है? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ए, शनि। आगे है बयालीस क्वेश्चन नंबर, संप्रसारणाच्च इति सूत्रेण भवति, इस सूत्र से क्या होता है? सी ऑप्शन पूर्व रूपम, इससे पूर्व रूप होता है। आगे है दक्षिणायन का आरंभ होता है, तो किससे होता है? ए, कर्क से। आगे है वासनेय इति पदे वाज इति पदस्य को अर्थः? तो उसका अर्थ है अन्नम, ए इसका सही होगा। आगे अड़तालीस क्वेश्चन नंबर, सुख का विचार किया गया है, तो इसका जो डी ऑप्शन सही है, तो चतुर्थ भाव से, स्थान से, चतुर्थ स्थान से। आगे है उनचास क्वेश्चन नंबर, शुक्राचार्य किसके पुत्र थे? तो किसके थे? सी ऑप्शन सही होगा, भृगु। फिर है चौवन क्वेश्चन नंबर, मेघदूत के कथानक का स्रोत है क्या है? ए, ब्रह्मवैवर्त पुराण, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। पचास क्वेश्चन नंबर है, विक्रम संवत 2080 के अनुसार नव वर्ष के राजा कौन है? तो कौन है? बुध, बी ऑप्शन सही होगा। फिर है पचपन क्वेश्चन नंबर, सत्ताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः करण प्रवृत्तयः कस्य उक्तिः इयम्? तो ये किसकी उक्ति है? दुष्यंतस्य, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है इक्यावन क्वेश्चन नंबर, आचार्य कुंतक के अनुसार वक्रोक्ति कितने प्रकार की है? तो कितने प्रकार की है? षड्धा, छह प्रकार की, तो इसी का ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है छप्पन क्वेश्चन नंबर, खंडन खंड खाद्य इति ग्रंथस्य रचनाकारः, तो कौन है? श्रीहर्षः, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है बावन क्वेश्चन नंबर, रस के रहस्य की चर्चा किस उपनिषद में की गई है? तो रस के बारे में जो है हमें तैत्तिरीय उपनिषद में मिलता है, लेकिन इसमें ऑप्शन में नहीं है, तो अगर इसके अलावा भी कहीं है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं।
फिर आगे फिफ्टी सेवन क्वेश्चन नंबर, बलवदपि शिक्षितानाम आत्मन्य प्रत्ययं चेतः इदं वाक्यमस्ति। तो ये कहाँ का वाक्य है? सी ऑप्शन अभिज्ञान शाकुंतले। आगे है फिफ्टी थ्री क्वेश्चन नंबर, रुद्रट किस संप्रदाय के अनुयायी है? तो ये किसके है? बी ऑप्शन इसका सही होगा, अलंकार। आगे है वितरति गुरुः प्राज्ञे विद्याम यथैव तथा जड़े, यह यह उक्ति किस ग्रंथ की है? तो ये किसमें आती है? उत्तर रामचरिते। सी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है फिफ्टी नाइन क्वेश्चन नंबर, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरा निबोधत, यह कहाँ से, कहाँ की उक्ति है? तो कहाँ की है ये? कठोपनिषदि। तो ये सी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है सिक्सटी थ्री क्वेश्चन नंबर, नांदी प्रयुज्यते, ये नांदी कहाँ होता है? नाटके। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है ना जाने भोक्तारम कमिहम समुपस्थास्यति विधि, तो इस श्लोक में कौन सा छंद है? तो इसका जो है वो डी शिखरिणी छंद इसमें सही हो जाएगा। आगे है मृच्छकटिकम इति ग्रंथस्य नायिका, तो इस ग्रंथ की जो नायिका है वो कैसी है? सी ऑप्शन इसका होगा कुलजा वैश्या च। आगे है कस्य काव्यम विद्वदौषधम इति कथ्यते, तो ये किसका है? श्रीहर्षस्य। ए इसका ऑप्शन सही होगा। चरैवेति इति प्रसिद्धः वाक्यः केन ब्राह्मणेन संबंधः अस्ति, तो किससे है ये? डी ऑप्शन इसका सही होगा, ऐतरेय ब्राह्मणेन। आगे है सिक्सटी टू क्वेश्चन नंबर, हितम मनुहारी च दुर्लभम वचः कस्य उक्तियम, तो ये जो है वो किरातार्जुनीयम की है, तो ये किसकी उक्ति है? वनेचरस्य, वनेचर जो है वो युधिष्ठिर के लिए यह कहता है। आगे है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन नंबर, कतिविधम स्थूल शरीरम, तो कितने प्रकार का है? चतुर्विधम, जरायुज, अंडज, उद्भिज और स्वेदज। आगे है सांख्यकारिकायां कति कारिकाः निबद्धाः, तो इसका जो सही ऑप्शन है वो बी होगा, सत्तर। इसको स्वर्ण सप्तति भी कहते हैं या हिरण्य सप्तति भी कहा जाता है। आगे है सेवेंटी टू, विवर्तवादः अस्य दर्शनस्य प्रमुखः सिद्धान्तः, तो किसका है विवर्तवाद? वेदांत दर्शनस्य। सी ऑप्शन इसका सही होगा। शक्तिद्वयं वर्तते, तो शक्ति किसकी है? दो शक्तियाँ, तो अज्ञान की जो है वो दो शक्तियाँ है। आगे है सेवेंटी थ्री क्वेश्चन नंबर, सांख्य दर्शने कति पदार्थाः वर्णिताः, सांख्य दर्शन में कितने पदार्थ है? पच्चीस पदार्थ है, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा।
आगे है तंतवः पटस्य, तो क्या है? समवायि कारणम, ए इसका ऑप्शन सही होगा। फिर है सेवेंटी फोर क्वेश्चन नंबर, लिंग शरीरोत्पत्ति ही डैश अव्यनाम योगे भवति। तो लिंग शरीर की उत्पत्ति किससे होती है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा बी ऑप्शन अठारह। आगे है कति विधः लौकिक सन्निकर्षः, तो कितने प्रकार के हैं? षड्विधः, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। आगे है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर, कार्यनियत पूर्ववृत्ति ही, तो क्या बोलते हैं इसे? कारणम, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है योग दर्शने प्रमाणम न स्वीक्रियते, तो योग दर्शन में जो प्रमाण है वो कितने हैं? तीन है, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। तो इसमें जो है वो उपमानम सही होगा, सी ऑप्शन। आगे है सांख्यस्य प्रकृति ही अस्ति, तो सांख्य की प्रकृति कैसी है? प्रधान भी है, अव्यक्त भी है और त्रिगुणात्मिका भी है। तो सबसे पहले इसे प्रधान कहा गया है, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है निम्नलिखितेषु कर्मेंद्रियम वर्तते, तो घ्राण, चक्षु, श्रोत्र ये क्या है? ज्ञानेन्द्रिया है, तो वाक इसमें जो है कर्मेंद्रिया है, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है दर्शनमिति पदे कः प्रत्ययः वर्तते, तो दर्शन में जो है वो लुट प्रत्यय है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। सेवेंटी एट क्वेश्चन नंबर है संस्कार मात्रम जन्यम ज्ञानम स्मृति, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। वस्तुनि अवस्त्वारोपः, तो इसका जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन होगा, अध्यारोपः। आगे है कति विधः हेत्वाभासः, तो हेत्वाभास कितने प्रकार के हैं? पंचविधः, इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है एटी फोर क्वेश्चन नंबर, शब्दो नित्यः कृतकत्वात् अत्र को हेत्वाभासः वर्तते, तो इसका इसमें कौन सा है? विरुद्ध, बी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है प्रकृति ही साक्षात संजायते, तो प्रकृति से सबसे पहले क्या होता है? महत उत्पन्न होता है, तो इसका जो ए ऑप्शन सही होगा। आगे है तस्य च वर्तमाने, सूत्र से विभक्ति होती है, तो इससे क्या होता है? षष्ठी विभक्ति होती है, ए ऑप्शन सही होगा। आगे है चक्षुग्राह्यो गुणः गुणः वर्तते, चक्षु से कौन सा गुण ग्राह्य होता है? रूपम, बी ऑप्शन इसका सही होगा। पराजेर सोडः सूत्र करता है, तो ये जो है वो अपादान संज्ञा करता है, इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है कटे आस्ति अत्र कह आधारा, तो इसका जो आधार है वो कौन सा है? डी ऑप्शन सही होगा, औपश्लेषिकः। आगे है हितोपदेशे कति परिच्छेदाः सन्ति, तो इसमें कितने हैं? चार, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। प्रियम वदः इत्यत्र कः प्रत्ययः, तो इसका जो है बी ऑप्शन सही होगा, खच प्रत्ययः। रतिविलापः कस्मिन् महाकाव्ये वर्णितः, तो इसमें कौन से महाकाव्य में है? कुमार संभवे, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है 89 क्वेश्चन नंबर, गृह निर्गतः अत्र कः समासः, तो इसमें जो समास है वो है तत्पुरुषः, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा।
आगे है शिशुपाल वधस्य प्रतिनायकः कः? तो शिशुपाल वध का जो नायक है वो श्री कृष्ण है। तो इसमें जो प्रतिनायक है वो है शिशुपाल। तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है नाइन्टी क्वेश्चन नंबर, किमिव हे मधुराणाम मंडनम नाकृतिना अत्र किम छंदः वर्तते? तो यहाँ कौन सा छंद है? मालिनी छंद, बी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है कविराज इति उपाधिना विभूषितः आचार्य। तो कविराज किसकी उपाधि है? विश्वनाथ। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है 91 क्वेश्चन नंबर, सहसा विदधीत न क्रियाम विवेकः परमापदां पदम प्रीणते ही विमृश्यकारिणं गुणलुब्धः स्वयमेव संपदः। अत्र किम छंद? तो यहाँ कौन सा छंद है? यहाँ जो है अनुष्टुप छंद है, तो यहाँ ऑप्शन नहीं है, तो आपको इसका जो है वो कोई भी लिखेंगे तो भी आपको शायद नंबर मिल जाएंगे। आगे है रत्नावली नाटिकायाः विदूषकः कः? तो रत्नावली नाटक का जो विदूषक है वो है वसंतकः। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है बहुदोषा ही शर्वरी कस्मात् ग्रंथात् उद्धृतः इयमुक्तिः। तो ये किस ग्रंथ से ली गई है? मृच्छकटिकात्। तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है न्याय दर्शने कति तत्वानि मन्यते? तो न्याय दर्शन में कितने तत्व माने गए हैं? सोलह। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। फिर है नाइन्टी एट, यत्र कारणं बिना कार्योत्पत्ति ही भवति तत्र को अलंकार? तो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? विभावना। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। योग दर्शनानुसारं कतिविधः पादः? तो कितने प्रकार का है? चतुर्विधः, चार प्रकार का है। तो पहला है समाधिपाद, दूसरा है साधनापाद, तीसरा है विभूतिपाद और चौथा है कैवल्यपाद। आगे है 99 क्वेश्चन नंबर, काव्यम ग्राह्यम अलंकारात कस्य इदम कथनम? तो ये किसका है? वामन ने जो है इनकी ये जो है वो परिभाषा दी है। आगे है मरणमेवापवर्गः। तो यह कौन से दर्शन कहता है? तो लोकायत दर्शन, ये चार्वाक दर्शन का है, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है सौ क्वेश्चन नंबर, धर्मसूत्र से लेखकः कः? तो कौन है? गौतमः। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है 104 क्वेश्चन नंबर, सर्वदर्शन संग्रह इति ग्रंथस्य प्रणेता। तो कौन है? माधवाचार्य। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है कस्मिन् गणे अल्प धातवः सन्ति? तो किस गण में जो है वो कम धातु है, अल्प धातुः सन्ति? तो तनादि गणः, सी ऑप्शन इसका सही होगा। आगे है 109 क्वेश्चन नंबर, खल खलवेशः इत्यत्र कः संधि? यहाँ पर कौन सी संधि है? यण संधि। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है 106 क्वेश्चन नंबर, चली प्रत्यांतस्य का संज्ञा भवति? तो कौन सी होती है? गति संज्ञा। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। आगे है रवि शब्द से सप्तमी एक वचनम किम रूपम? तो क्या बनता है? रवौ। तो बी ऑप्शन इसका सही होगा।
आगे है 107 क्वेश्चन नंबर, मुनि इति पदस्य संज्ञा भवति, तो क्या होती है? नदी संज्ञा। ई और उ की जो है वो नदी संज्ञा होती है, इकारांत और उकारांत। आगे है गौरी शब्दस्य द्वितीय बहुवचनम, क्या रूप बनता है? सी ऑप्शन इसका सही होगा, गौरी ही। आगे है वृद्धि संज्ञा विधायकम सूत्रम किम, तो वृद्धि संज्ञा कौन सा सूत्र करता है? वृद्धि रादैच, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है विद्वस शब्द से षष्ठी बहुवचने रूपम कौन सा बनता है? विदुषाम, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। आगे है विधि शब्द कस्मिन् लिंगे वर्तते, तो विधि शब्द कौन से लिंग में होता है? स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग दोनों में होता है, तो इसका जो है वो डी ऑप्शन सही होगा, बी और सी। आगे है बृहत्संहितायाम रचनाकारः वर्तते, तो कौन है? वराह मिहिरः, तो इसका जो है ए ऑप्शन सही होगा। आगे है भ्रातृ शब्दस्य संबोधने किम रूपम, तो क्या रूप बनता है? हे भ्रातः, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है 118 क्वेश्चन नंबर, ध्रुव संज्ञक नक्षत्रम भवति, तो कौन सा है? रोहिणी, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है 115 क्वेश्चन नंबर, शिंग धातु लट लकारः प्रथम पुरुष बहुवचने कौन सा रूप बनता है? शिंग का जो बनता है शेते शयाते शेरते, तो इसका जो है सी ऑप्शन सही होगा, शेरते। आगे है अलंकार शेखर इत्यस्य रचनाकारः, तो कौन है? केशव मिश्र, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। आगे है भी धातु लट लकारः प्रथम पुरुष बहुवचनम, क्या रूप बनता है? इसका जो रूप बनता है वो बनता है विभ्यति, विभेति विभितः विभ्यति। आगे है यां, यांचा मोघा वर्णधि गुणे नादमे लब्ध कामः, मेघदूत से उद्धृत यह उक्ति किसने कही है? तो किसके द्वारा कही गई है? यक्ष ने इसे कहा है, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। तो ये थे हमारे 120 क्वेश्चन शास्त्री टेट के। तो जीके का जो पोर्शन है वो हमने पिछली वीडियो में कर लिया था, आप वहाँ देख सकते हैं। तो अगर आपको इनमें से कोई गलत क्वेश्चन लगा हो जो मुझे गलती से हो गया हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ।